Hello friends, welcome to my YouTube channel. देखिए, आज मैं आपको एक ऐसे फ्रूट प्लांट को शेयर करूँगी, बहुत हार्डी है और जो बिगनर्स हैं वो बहुत अच्छे से इसे लगा सकते हैं। अभी मैं मेरे टेरेस पर काम करने आई थी तो मुझे लगा कि ये जो फ्रूट प्लांट है, हमें लगता है कि जब हम स्टार्टिंग करते हैं फ्रूट प्लांट की तो हमें लगाएँ और फ्रूट्स आ जाएँ। तो देखिए, APPLE BER का प्लांट है, उसके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन मैं आप दूँगी आपको। तो ये प्लांट आप गमले में ग्रो कीजिए और किस तरीके का आपको प्लांट लेना है। और ये अगर इस समय देखिए इसका फ्लावरिंग पीरियड स्टार्ट हो चुका है कई जगह और कुछ आने वाला है, बस ये समझिए। तो आप जब नर्सरी में जाएँगे तो एक बेस्ट टाइम है आपको पहचानने का भी, हाँ इसमें फ्रूटिंग हो रही है, तो बेस्ट प्लांट आपको मिल जाएगा। तो ये प्लांट है, आप इसे ज़रूर लगाइए, बहुत हार्डी प्लांट है, बहुत अच्छे से ग्रो होता है, काफ़ी अच्छी गमले में फ्रूटिंग होती है। हर साल मेरे यहाँ पर ज़बरदस्त फ्रूटिंग होती है। तो इस वीडियो में मैं यही शेयर करूँगी। वीडियोस पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। देखिए फ्रेंड्स, ये है APPLE BER का प्लांट और बहुत बेस्ट है। इसे मैं कहूँगी कि इसे आप अपने गमले में ज़रूर ग्रो कीजिए। देखिए, मेरे पास दो प्लांट है और मेरी एक रिक्वायरमेंट जो फैमिली की होती है छोटी इस फ्रूट प्लांट से हो जाती है, यानी कि पूरी तरह से ऑर्गेनिक फ्रूटिंग मैं अपने घर पर ले पाती हूँ। तो ये बेस्ट टाइम है, क्योंकि देखिए अभी आप इसमें देखेंगे कुछ टाइम बाद ही या तो किसी के यहाँ इसमें फ्लावरिंग हो गई है या फ्लावरिंग होने वाली है। मेरे थाई एप्पल की वेराइटी में जो है उसमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है। ये मेरा मुश्किल से एक साल का भी प्लांट नहीं है और ये इसकी आप ग्रोथ देखिए, मैं इसकी जो है प्रूनिंग कर चुकी हूँ। और यहाँ पर देखिए, इसे टेरेस के लिए बहुत ज़्यादा इसे जगह की ज़रूरत भी पड़ती है। ये देखिए, मैं इसकी कई बार प्रूनिंग कर चुकी हूँ, लेकिन इसकी ग्रोथ देखिए, बहुत अच्छी ग्रोथ होती है, बहुत हार्डी प्लांट है। इस समय अगर आप इस प्लांट को ख़रीदते हैं तो मे बी आपने ख़रीदा और सितंबर में आपके यहाँ फ्लावरिंग और फिर विंटर में बहुत अच्छी आप जो है इसकी फ्रूटिंग ले पाएँगे, क्योंकि जो ये प्लांट है इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी होती है। तो कुछ चीज़ें छोटी-छोटी सी मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर कर रही हूँ। देखिए, जब भी आप APPLE BER के प्लांट को लगाएं, चाहे आप स्टार्टिंग में लगा रहे हो, मैं तो यही रिकमेंड करूँगी कि आप चौबीस इंची का प्लांटर ज़रूर रखें, क्योंकि ये बहुत बहुत तेज़ी से ग्रोथ करता है। मैं इसकी प्रूनिंग कर देती हूँ क्योंकि मेरा टेरेस है तो बहुत मुश्किल होती है। देखिए यहाँ पर इस तरीके से ये इतना ज़्यादा बढ़ रहा है और एक तो टेढ़ा थोड़ा सा बढ़ता है, इसकी कोई इतनी शेप भी नहीं हो पाती है, तो इसलिए ये प्लांट ऐसा है बहुत तेज़ी से इसकी ग्रोथ होगी, इसलिए आप इसे गमले में ज़रूर लगाइए। आपको जल्दी से फल चाहिए तो एक काम तो आपको करना ही पड़ेगा। देखिए, जैसे कि ये जो मेरा प्लांट है ग्राफ्टेड प्लांट है, आपको ग्राफ्टेड प्लांट ही लेना होगा। आप सोच रहे हैं कि आप नॉर्मल प्लांट लेकर आएँगे और आपकी फ्रूटिंग होगी, वो नहीं होगी। इसके लिए आपको बस एक ही चीज़ का ध्यान रखना है, अपना प्लांट खरीदें तो ग्राफ्टेड लें। जब भी आप नर्सरी पर जाएँ तो इसका ग्राफ्टेड एरिया को चेक करें, वो हेल्दी हो, और इसके अगर नीचे से कोई भी ग्रोथ हो रही है तो उसे आप हटा दें।
ये जो है मेरा थाई जो दूसरा वैरायटी है ये है और ये तीन से चार साल मेरे पास इसे हो गए हैं और कंटिन्यूस मेरे यहाँ फ्रूटिंग हो रही है। देखिए ये भी जो मेरा प्लांट है ग्राफ्टेड है। देखिए जब भी आप लगाएँ तो ग्राफ्टेड एरिया को ऊपर की तरफ रखें। देखिए जैसे ग्राफ्टेड एरिया से इस तरीके से ये नए नए अंकुरण अगर आपके निकल रहे हैं, इन्हें रिमूव करना बहुत ज़रूरी है। हर वीडियो में मैं आपके साथ जो है इसको शेयर भी करती हूँ। तो इस तरीके की जैसे देखिए अब क्या होता है कि जो पुराना प्लांट होता है कई बार उनकी ब्रांचेज यहाँ से निकलनी शुरू हो जाती हैं, उन्हें आपको रिमूव करना बहुत ज़रूरी है। देखिए मेरा प्लांट की थिकनेस देखिए कितना अच्छा जो ये मेरा प्लांट हो गया है, तो बहुत अच्छे से जो गमले में ग्रो होने वाला प्लांट है। और देखिए फ्रेंड्स कुछ कुछ मेरे प्लांट्स पर आप ये देखेंगे बहुत अच्छे से तो अभी फ्लावरिंग स्टार्ट नहीं हुई है, पर ये फ्लावरिंग स्टार्ट होने वाली है। फ्रेंड्स मैं आज कोई अपने प्लांट को कोई फर्टिलाइज़र तो नहीं देने वाली हूँ, क्योंकि मैं अपने प्लांट को फर्टिलाइज दे कर चुकी हूँ। देखिए मैंने इसका एक वीडियो शेयर किया था कि किस तरीके से, जैसे कि मेरा ये प्लांट फ्रूटिंग पर आने वाला है, तो मैंने कुछ समय पहले इसे बहुत अच्छे से फीडिंग कराई है, रूट फिलिंग इसकी कर दी है, सारे फर्टिलाइज़र इसमें दे दिए। तो अब मैं इसमें कोई भी फर्टिलाइज़र ऐड नहीं करती हूँ। इसके फ्लावरिंग होने के बाद जब छोटे छोटे फ्रूट सेट होने लग जाएंगे तभी मैं इस पर करती हूँ। देखिए हालांकि जब तक अगर आपके यहाँ पर इसमें फ्लावरिंग नहीं हो रही है तो आप इस पर नीम ऑयल का स्प्रे कर सकते हैं। मैंने नीम ऑयल का और फंगिसाइड का दोनों ही स्प्रे अपने प्लांट पर कर चुकी हूँ, लेकिन बारिश का टाइम है, अगर मे बी आपको ऐसा लगता है कि कुछ इंसेक्ट का अटैक हो रहा है तो आप इस पर कर सकते हैं। लेकिन अगर फ्लावरिंग एक बार स्टार्ट हो जाए तो आपको ये काम फिर से नहीं करना है। मेन चीज़ है, बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आते हैं कि हमारा प्लांट जो है फ्रूटिंग नहीं कर रहा है, फ्लावरिंग नहीं कर रहा है। तो देखिए मैं एक चीज़ कहूँगी कि जब भी, जैसे कि APPLE BER के बारे में आज मैं बता रही हूँ, जैसे कि ये प्लांट अब आने वाला है फ्रूटिंग पर, तो इसके लिए हमें क्या करना है, अच्छे से अपने प्लांट को, ये प्लांट मेरा छोटा है यानी कि एक साल से भी कम एज का है, तो मैंने इसे कम, जब वीडियो शेयर किया था तो बताया था कि कम फर्टिलाइज़र दिया, लेकिन जो भी मैंने थाई वैरायटी वाला अपना दूसरा एप्पल प्लांट दिखाया उसको मैंने ज़्यादा फर्टिलाइज़र दिया, वो क्योंकि काफ़ी बड़ा प्लांट था, काफ़ी पुराना था। देखिए जब हम लगाते हैं तो उसमें माइक्रोन्यूट्रिएंट्स भी होते हैं, फर्टिलाइज़र जो हम स्टार्टिंग में, आप एक बार अच्छे से अपने प्लांट को फर्टिलाइज़र दे दीजिए, बार बार आपको कोई भी फर्टिलाइज़र देने की ज़रूरत नहीं होती है। ये ऐसा नहीं है कि आपको फ्रूट प्लांट में आज फर्टिलाइज़र दिया फिर फर्टिलाइज़र देना, ऐसा नहीं है। एक बार अच्छे से रूट फिलिंग कराइए, अच्छे से उसे फर्टिलाइज़र आप देंगे, अच्छे तरीके के ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र के जरिए ही मैं देखिए पूरी गार्डनिंग करती हूँ। जितने भी फ्रूट प्लांट और वेजिटेबल में किसी में भी केमिकल फर्टिलाइज़र का यूज़ नहीं करती हूँ। तो ये सारी चीज़ें जैसे कि हमने इसमें, मैं बता देती हूँ, जैसे मैंने इसमें गोबर की खाद दी थी, नीम खली का पाउडर दिया था, सीवीड दिया था और साथ ही सिंगल सुपर फॉस्फेट दिया था। आप चाहें तो सिंगल सुपर फॉस्फेट की जगह बोनमील का यूज़ भी कर सकते हैं। तो देखिए कई लोगों के कमेंट्स आते हैं कि सिंगल सुपर फॉस्फेट एक केमिकल है। देखिए पूरी तरह से केमिकल नहीं है, वो रॉक फॉस्फेट से बनता है और बहुत अच्छी फ्लावरिंग के लिए उसको एनहेंस करता है प्लांट को, कि उसमें अच्छे से अच्छे फ्लावरिंग हो। तो ये कुछ छोटी छोटी सी केयर एंड टिप्स हैं। आप, मैं इसीलिए मैंने मुझे लगा कि बहुत सारे लोगों के फिर कमेंट्स आते हैं कि हम प्लांट्स कब लगाएँ, फ्रूट प्लांट कब लगाएँ, ये बारिश का मौसम है, बेस्ट टाइमिंग है, आपका प्लांट बहुत अच्छे से ग्रो हो जाएगा। और इस प्लांट को तो आपने लगा लिया तो मे बी आपको दो महीने बाद भी जो है आपको रिजल्ट अच्छा मिल सकता है। ये आप पर निर्भर करता है कि आप वो फ्रूटिंग लेना चाहें या नहीं लेना चाहें, बट आपको उसमें फ्रूट्स देखने को मिल जाएंगे। आप लगा कर देखिए, प्लांट बहुत अच्छा है, बहुत ज़्यादा डिजीज़ इसको नहीं होती है। बस कंटेनर का साइज़ अच्छा रखिए, सॉइल जो भी बनाए वेल ड्रेन बनाएं, इसको जो सॉइल का है बिल्कुल भी इसे इस तरीके की जो भी हम फ्रूट प्लांट देखिए लगाते हैं सभी को वेल ड्रेन सॉइल पसंद होती है। सालों साल चलने वाले पौधे होते हैं और ये देखिए थोड़ा कॉस्टली भी आते हैं, ऐसा नहीं है कि हमको कोई दस बीस रुपए में मिल जाते हैं। तो इसलिए इस प्लांट को आप थोड़ा सा बस आपको एक ही ध्यान रखना कि वाटर इसमें नहीं होना चाहिए जमा। तो इसलिए जब भी आप कंटेनर को तैयार करें काफ़ी सारे इसमें होल करें और उसके बाद इसके अंदर नीचे ठिकरी की लेयर लगाएं, उसके बाद अपनी मिट्टी को भरें, जो मैं उसमें सैंड की मात्रा को थोड़ा अच्छा रखें। बस एक बार वेल ड्रेन सॉइल बना दीजिए, ना तो गमले में कभी पानी भरेगा। आप ये देखिए इतनी बारिश होती है, मैंने वीडियो भी शेयर किया था कि मेरे किसी भी प्लांट में पानी नहीं भरता है, क्योंकि जो फ्रूट प्लांट मैंने ग्रो किए हैं अगर इस तरीके से इनमें बार बार पानी भरेगा तो ये प्लांट्स ख़राब हो जाते हैं। तो इसलिए जब भी फ्रूट प्लांट लगाए तो वेल ड्रेन सॉइल रेडी करें। बहुत अच्छा प्लांट है, इसे गमले में ग्रो कीजिए, काफ़ी बेटर रिजल्ट मिलेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you.